हाई पेंग जॉब की गारेंटी चाहिए तो भाई CAC लेलो बाकी तरह इफ सेट है अगर 2024 में किसी ने तुम्हें इस चेटमेंट की साथ चूना लगाया तो भाई तुम्हारे साथ दुनिया का सबसे बड़ा स्काम हो चुका है इससे बहले में वीडियो में आगे बढ़ू त तुम्हें किस तरीकी की एडवाईस मिले थी अपने सीनियर से, टीचर से, पेरिंट से या फिर किसी टेक कॉंटेंट क्रियेटर से भाई गए वो जमाने जहां पर तुम्हें टेक में जॉब के लिए सिर्फ एक CAC की डिगरी चाहिए होती थी आज के टाइम पर अगर तुम और उपर से समझा दिया जाता है, इंडेट तुम्हें नॉलिज नहीं मिलती है और उसका कुछ खास फायदा होता नहीं है, और तुमने ज़र यह हाईपेंग स्किल्स में अपग्रेड नहीं किया, तो डिगरी लेके बस बैठे रह जाओगे, और जो यह चीज़ेगा, यू करेंटल एक working professional हो, किसी service based company में या फिर entry level startup में जहां पर तुमारी salary एक दो LPA है, और कैसे तुम्हें एक high paying job ले सकते हो, पुरा detailed roadmap, एक एक चीज़, and expected salary, सब कुछ मैं तुम्हें आज वाले वीडियो में बताने वाला हूँ, हम उन 5 job roles पे jump करें, उससे पहले तुम comment section में ज अच्छे से plan कर पाऊंगा, so don't miss this point out, and also यह वाली जो fields है नो common है, but यहां पर तुम्हें expected salary, कौन से तुम्हें basic skills चाहिए, and कौन सी companies इन skills के लिए hire कर रही होते हैं, वो सारी चीज़े detail में बताने वाला हूँ, तो end तक वीडियो को जरूर देखना, so without any further delay, let's start the video, the first and the hottest skill in the market right now is AI and ML, artificial intelligence and machine learning, आज के टाइम पर हर कंपनी AI को integrate कर रही है, इसी वज़े से जो demand है, वो national level पर और global level पर काफी जादा बढ़ती जा रही है, healthcare में AI से disease diagnose काफी जादा fast हो गया है, finance में fraud detection and customer support automation से जो पूरा process है, वो काफी जादा बढ़िया and automated हो गया है, and इस वज़े से companies जादा अच्छे से serve भी कर पा रही है, agriculture में AI जो है वो farmers को crop monitoring में काफी जादा help कर रहा है, तो वहीं transportation में root optimization से time and fuel दोनों save होता है, chart bots customer service में fast response देते हैं, जिससे customer satisfaction भी बढ़ता है, manufacturing में AI quality control और predictive maintenance में भी help करता है, जो तुमारे downtime कम करता है, उसके साथ साथ production efficiency भी भढ़ाता है, अब यह skill तुम अपने resume में add करोगे तो eyeballs तुम्हारे resume को जरूर देखेंगे and तुम्हारे resume के select होने के chances काफे जादा increase भी हो जाएंगे, अब salaries की में बात करूँ तो AI ML engineers के वो salary वो competitively जादा होती है, but यह depend भी करती है, तुम्हारे current experience पे and साथ साथ consistency में तुम job को सकते and finally senior position इसके बाद manager role पे जाते हैं या फिर इसके बाद और senior software engineer वाले roles पे जा रही होगे, तो आपको 45-75 lakhs plus और भी ESOPs benefit बहुत सारी चीज़े और भी मिल रही होगी, अब AI ML engineer बनने के लिए फिर इस वाली field में जाने के लिए तुम्हारे क्या क्या चीज़े सीखनी पड अब सब बोलोगे कि already सब कुछ लिखा है बट सिल तुम्हें understanding होनी चाहिए कि चीज़े exactly work कैसे करती है, इसके साथ साथ तुम्हें deep learning frameworks भी आने चाहिए, TensorFlow and Python जैसे, and finally computer vision and NLP जैसे तुम्हें advanced technologies भी आनी चाहिए, अब यहां पे तुम्हारी top companies, Google, Microsoft, Amazon, Meta, सारी companies hire कर रही है, इंडिया में भी काफी Indian companies, Fractal Analytics है, and Tiger Analytics है, यह companies भी hire कर रही है, and और भी बहुत सारी companies, जहांपे भी AIML की need है, आपे integration करी जा सकती है, सब companies भी hire कर रही है, तो धेर मत करो, जल्दी से इस वाले skill को सीखो, and अपने portfolio में भी add कर लो, AIML के बाद second जो high paying skill है, वो तुम्हारी data data science and big data analytics आ जाती है, अब हर business में बहुत जादा different तरीके का data होता है, from customer behavior to market trends, and जितना भी data आज के time पर exist करता है, उसमें से 90% जो data हो तुमारा last 2 साल में generate हुआ है, 2021 से लेके 2023 तक, and approximately 402 million terabytes का data हर दिन generate हो रहा होता है, and have a look at this graph, and see, हर साल global data की speeds increase हो रहा है, and companies के लिए इस data से insights निकालना न, एक gold mine की तरह है, अब जितना जादा तुम insights निकालोगे, उतना अपना product को sell कर पाओगे, या फिर अपनी चीजों को improve कर पाओगे, अब companies have data driven decisions ले रही है, which means, पूरा business strategy, data के insights पर depend करता है, firms credit कर सकते हैं कि customers की preference क्या है, और वो क्या खरीद दे वाले है, क्या क आप करेंगे, and they can optimize their operations and reduce unnecessary costs, and यह वाली skill ना उन सब के लिए बिल्कुल perfect है, जिनको data and numbers को देख के मजा आता है, and मेरे एक दोस ने recently इस वाले skill को master करके 35 lakhs का package उठाया है, and तो मालोगे नहीं, वो मेरे से बस एक साल जादा experience जाए, अब जल्दी से data science and data analytics के जो basic salary है, average salary उसक 10 lakhs ही मिल रही होती है, 3 to 5 years experience में 10 to 20 lakhs मिल रही होती है, 5 to 80 year experience पे 18 to 35 lakhs मिल रही होती है, and senior positions पे 30 to 50 lakhs है फिर उससे जादा भी मिल सकता है, and मैं averages की बात कर रहा हूं, जैसे मेरे दोस को 4 साल experience पे 35 lakhs का package मिला है, वैसे यहाँ पे extremes ही available है, अब data analytics को master करने के लिए तो मैं क् Python आनी चाहिए, next में big data framework जैसे Hadoop and Spark आना चाहिए, and finally SQL and NoSQL databases भी तुमें आने चाहिए, कैसे use करते हैं, कैसे queries लिखते हैं, सारी चीज़ है, and इस skill के लिए तुम खुद सोच के देखो, सबसे जाए data कहां generate होता है, कहां पे सबसे जादा job requirements होगी, जापे customer को कुछ sell किया जा यह क्या करना चाहता है, सारी चीज़ें, तो इस type की companies में तुम apply कर सकते हैं, यहाँ पे अभी hiring भी हो रही है, data science एक ऐसी field है, जो future में और जादा in demand आएगी, because data increase करता जाएगा, insights निकालना बहुत जादा important होगा, and if you are a student जो अपने math teacher का favorite होता था स्कूल में, college में, तो this is made for you, third hyping skill आजाती है, cyber security, जैसे मैंने आप लोगों को last point में mention किया था, data is a gold mine for companies, and उनके लिए आज के time पे सबसे बड़ा threat है, hackers and cyber criminals, and digital threats जो तुमारे हैं, वो इतने जादा severe and serious होते हैं, कि बस एक छोटे से data breach से ही, करोड का नुकसान हो जाता है, customer data, financial record, intellectual property, इन सारे चीज़ के लिए गोल्ड माइन है, and companies के बास, अगर cyber security expert नहीं होते हैं, strong cyber security expert, तो जो उनका पूरा future है, वो भाई risk पर रहता है, क्योंकि इतना सारा data generate होता है, इतना सारा important customer data है, private data है, जो अगर publicly leak हो जाएगा, तो बहुत जादा problem हो सकती है, तो छोटी company से लेके बड़ी company तक हर ज सालरी के बारे हम बात कर लेते हैं, freshers के लिए यहां पर तुम्हें 5-10 लाग के average salary मिल जाती है, 3-5 years experience पर तुम्हें 12-20 लाग का package मिल सकता है, 5-8 years experience पर तुम्हें 24-40 लाग का package मिल सकता है, and senior position जैसे CISO, तुमारा Chief Information Security Officer, यहां पर भाई, तुम्हें करोड़ों में भी package मिल testing, and तुम्हें tools आने चाहिए, जैसे Nmap and Wireshark, अगर मैं top companies की बात करों, तो IBM, Cisco, Microsoft में cyber security के लिए लोग hire होते रहते हैं, और Indian IT giant जैसे HCLT, CSP, Pro, यह सारी companies भी काफी जादा like quantity में hire करते हैं in engineers को, अभी मैंने last 3 hyping skills की बात करी, अब तुमारे दिमाग में एक question आ रहा होगा, यार निशान में ये सारी चीज़े शुरू कहां से करो, मैं तो coding आती नहीं है, if I want to start, I need to start somewhere, right, अब इस confusion को दूर करने के लिए, I am telling you about AlgoPrep X, अब AlgoPrep X पे आप लोगो साढ़े 400 घंटे से जादा content मिन जाता है, जिसमें आपको DSA, Basic Language, Java सिखा दी जाती है, इसके साथ-सा सब कुछ आपको एक ही जगा पर मिल जाता है, और साथ-साथ आप अपनी questions की practice भी यहीं पर कर सकते हैं, चाहे वो DSA हो, चाहे वो web development हो, चाहे वो LLD हो, अगर आप लोगो को high paying job चाहिए, तो आप लोगो पहले foundation strong करना बहुत जादा important है, और जितने भी हाँ पर courses हैं, इस Algo Google people who are working at Indian big tech startups, जैसे Cars24, सब कुछ वो पढ़ाते हैं, और जो यह पूरा subscription आपको काफी pocket friendly prices पर मिल जाता है, there are 3 options, 1 year, 2 year and 4 year, अगर आप 4 साल का लेते हैं, तो per year आपको 1500-2000 type का पढ़ रहा होता है, यह पूरा subscription, एक बार अगर भार खाने जाओगे, तो सिज़ादा पैसे अब जो तुमारे traditional systems होते हैं, इसमें manipulation and fraud करने के chances बहुत जादा होते हैं, but blockchain में तुम ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं, because blockchain में जितने भी तुमारे transaction होते हैं, वो immutable होते हैं and इसके साथ साथ transparent होते हैं, अब cryptocurrency के अलावा भी न, इसके बहुत सारे applications हैं, मैंने college में खुद भी blockchain क करा हुआ है, तो सबसे बहुत तुमारे smart contracts आ जाता है, जिससे तुम बहुत सारी applications and real world projects भी बना सकते हो, इसके साथ साथ तुमारे supply chain management, finance, government sector and data integrity हर जगा पे blockchain को use किया जा सकता है, and start-up से लेके MNCs, blockchain में काफी जादा highly invest कर रही हैं, तो अब साली structure की बात कर लें, तुम freshers की आप लोगों को मिल जाती है, 3 to 5 years experience में 10 से 25 लाक, 5 to 8 years experience में 25 to 48 लाक, lead position में 45 to 70 लाक रुपीज मिल जाता है, and यह Indian salaries की बात कर रहा हूँ, अगर आप remote startups में काम करते है, remote job करते हैं, तो आपको 70 लाक, 80 लाक तो starting package भी मिल सकता है, अब यहां पर skills आप लोगों क्या आना चाह आपको एक programming language आनी चाहिए, JavaScript सबसे ज्यादा use होती है, तो वो आपको definitely आनी चाहिए, next हमारे smart contracts लिखना आता है, solidity एक languages में smart contracts लिखते हैं, तो वो भी आप लोगों को आनी चाहिए, web3.js यह framework पूरा web3 के लिए use होता है, JavaScript तो इसलिए मैंने पहले बोला था कि JavaScript definitely आनी चाहि सब्सक्राइब, जो काफे ज़्यादा important भी है, बहुत सारी companies हैं इंडिया में अगर तुम बात करोगे, तो Coin DCX हो गए, तुमारी वजीर X हो गए, यह सारी companies इंडिया में hire कर रही होते हैं, enterprises IBM जैसी companies है, जो आप लोगों को like big tech की बात करें तो यहां पर आप जा सकते हो definitely, यही भी companies, blockchain में काफी innovative चीज़े कर रही हैं, और साथ-साथ Accenture का भी अपना blockchain division भी है, अब blockchain एक बहुत emerging पुरी domain है, काफी नहीं है, जाधा पुरानी है, नहीं, 7-8-10 साल हो रहे है, bitcoin है काफी जाधा volatile है, उपर नीचे होता रहता है, बाट इन जनल ब्लोक्चेन के काफी जाध सारे use cases है, तो if you are interested in new tech, new चीज़े हैं, तो definitely try out कर सकते हो, and it's easy to start with, web development अगर आप लोगों ने सीख लिए, Algo Prep X में आप definitive वो भी सीख सकते हो, तो यह वाला पूरा पात follow करना would not be that tough for you, अब last but not the least, product management, अब product management तुमारे technology and business के बीच का एक पुरा domain है, अब product management ना काफी important एक पूरा segment है, because customer के needs क्या है, कैसे उसको fulfill किया जा सकता है, वो सारे चीज़े, analyze करके decide करते हैं कि product में क्या चीज़े होने वाली है, अगर तुमारे पास technical background है, इसके साथ साथ business acumen भी है, तो यह तुमारे लिए काफी बढ़िया रोल हो सकता है, अग मेरे बहुत सारे दोस जैसने Uber में from a software engineering role to product management काफी recently shift किया है, अब salary range की बात कर ले, तो जहाँ पर entry level role होता है, वो तुमारा APM होता है, associate product manager, बहुत कम companies में होता है, generally जो तुम्हारे product management वाले roles होता है, वो MBA के बाद मिल रहे होते हैं, but काफी companies APM भी hire करते हैं, directly straight out of college, तो आपको salary मिल जाती हो, 8-15 जाती है, product manager, जो after end भी hire होता है, उनकी average salary होते है, 15-30 लाक होती है, next, senior product manager, जो तुमारे होता है, 30-50 लाक होती है, इसके बाद senior management director, head positions पर तुम जाओगे, तो 50 लाक से एक करोड तक salary हो सकती है, अब इस field में क्या का चीज़ हो तुम्हें आनी चाहिए, सबसे पहले तुम्ह प्लानिंग आने चाहिए, second वारा user research और problem solving तुम्हारे पास ability होनी चाहिए, next, agile methodologies तुम्हें आनी चाहिए, and finally data analysis, and matrix driven decision making भी तुम्हें आनी चाहिए, ये सारी चीज़े ऐसी है, जब तुम प्रोट में काम करोगे, नहीं चीज़े बनाऊगे, तो धीरे धीरे शीखते भी ज जायर कर रही है, Google, Amazon, Microsoft सबको product managers चाहिए होते हैं, सबका नाम different हो सकता है, जैसे Microsoft में program managers बोलते हैं, product managers नहीं बोलते हैं, but है, India में तुम्हारी जितने भी नए start-up से बाद भी पीटीम हो, तुम्हारा Zoomatter हो, सभीई हो, हर जगहा तुम्हारे प्रोट मानेजर चाहिए होते है तो ये तुमारे top 5 skills हो गए, last but not the least, कुछ important pointers हैं, जिनका तुमें definitely ध्यान रखना है, चाहे तुम कोई भी skill कर रहे हो, कुछ भी सीख रहे हो, चाहे तुम college में basic coding ही सीख रहे हो, बट इस चीज इन सब points को ध्यान से सुनना, ये सारे points तुमें career में grow करने के लिए काफी ज़्यादा help करने वाले हैं, सबसे पहले सबसे important tip यही है, कि तुमें skills को combine करना सीखना पड़ेगा, अगर तुम multiple skills को combine करते हो, तो तुमारी market value काफी ज़्यादा increase होती होती है, तुमें 20-30% extra salary भी मिल सकते है similar roles पर, तुमारा similar, अगर तुम बोलो तो full stack development and devops, devops, तुमारा पूरा pipeline पहला काम होता है, कैसे एक बार ही जब तुमने software डाल दिया, software बना दिया, तो users तक कैसे पहुंचेगा, कैसे उसकी testing होगी, कैसे सारे चीज़े होती है, CICD pipelines मनाना, फिर pipelines को test करना, monitor करना, बहुत सारे चीज़े आते हैं, काफी important role ये हो जाता है, and finally, तुमारा technical role प्लस business role, अगर तुमें ये business वाला side भी आ जाता है, तो तुम जाधा अच्छे product decisions ले पाऊगे, जाधा अच्छे as a software engineer भी decisions ले पाऊगे, तो ये भी एक important skill है, दोनों तुम साथ में definitely सीख सकते हो, and इस वज़ा से तुम tech lead वाले positions पे भी धीरे-धीरे transition कर सकते हो, Second tip, career growth, career growth के रहना कुछ important tips तुमें अपने दिमाग में हमेशा रखनी चाहिए, सबसे पहले certifications important होते हैं, काफे सारी companies को certifications रही होते हैं, तो जितना जाधा time तुम इस पर लगा सकते हो, लगाओ certifications लेते रहो हैं, हर 6 महीने एक साल में कुछ नहीं चीज़ सीखते रहो, Second, projects, मैंने कितनी बार ही बोला कि projects बहुत साथ important है, तुमें hands-on learning में help करते हैं, तुमारे resume को improve करते हैं, तुमारे first job लेने में काफे ज़्यादा help भी करेंगे, and real world projects से तुमारे internships हैं, बहुत ज़्यादा helpful होते हैं to get a job. Fourth, आजाता है तुमारे GitHub portfolio, अगर तुमारे GitHub का portfolio कापी अच्छा है, और काफी बार recruiters तुमें directly भी approach करेंगे for a job. And last but not the least, LinkedIn पे active रहो. LinkedIn पे active रहो, recruiters के साथ connection request भेज के connect करते रहो, अपनी जो profile उसको up-to-date रखो, चीज़े add करते रहो, बहुत सारे लोग रहते रहते हैं कि में को job नहीं मिल रहे हैं, तुम पिछले 2 points को अच्छे से implement करोगे, तो तुमारे ले job switch करना competitively easy हो जाएगा. And अगर job switch कर रहे हो, 10x तक तुम्हें अपना CTC है, या फिर packages को increase करना है, तो इन कुछ pointers का जरूर ध्यान रखना. Job switch पे जो तुम्हे हाइक मिल रही होते है, 30-50% होती है, Startups में तुम्हें जादा ownership मिल रही होती है, बट तुम्हें MNCs में जादा structure मिल रहा होता है, तो जो चीज तुम जादा prefer करते हो उसको तुम, मतलब उस company में तुम जा सकते हो. तो यह तुम्हें तुम्हें 5 top skills है, 2024 में 2025 में भी इनकी जो importance of increase होती जाएगी, तो definitely जाके सीखना शुरू कर दो आज की टाइम पे, और विडियो अगर helpful लगे हो तो like जरूर कर देना, comments में जरूर बताना कौन सी skill तुम्हें सबसे जादा interesting लगे है, कौन सी skill तुम करना, सीखना शुरू कर दो अभी, अगर तुम्हें से किसी भी skill के बारे में detail में सीखना जाथ तो comment section में जरूर बता देना, एक पूरी in-depth वीडियो बे इसके बारे में बना देंगे, अगर तुम्हें start करना अपना coding career तो AlgoPrep को definitely check out करो, the link is in the description and don't forget to subscribe and press the bell icon, Thank you for watching, मिलते नेक्स वाली वीडियो में तब तक के लिए, Bye!